कुछ दिन पहले गोवा में एक लेटर सर्कुलेट किया जा रहा था लेटर था प्यम मोदी के नाम जिसमें ऐसा दिखाये गया था कि गोवा कलब मालिकों से 2-30 लाग की वसूली की जा रही है और उसे रहात दिलाने के लिए इस लेटर में प्यम मोदी से गुहार लगाई जा S.P. ने कहा कि पूस्ताच मी ये पाय गया है कि शिकायत में हस्ताक्षर फरजी थे और शिकायत करताओं के नाम नहीं थे इसे वाटसेब के माधिम से वियतनाम के नंबर से 16 मार्च को भेजा गया था वही गोवा के मुख्यमंतरी सावंद ने कहा है कि उन्हेंने मामले की जाँच के आदेश दे दिये हैं अगर कोई जबरन वसूली में शामिल है तो हम बरदाश्ट नहीं करेंगे इन्हें डंडित किया जाएगा कुछ लोग इस तरी की शिकायते का राजनितिक फायदा उठाना चाहते हैं मेरा प्रशासन साफ है और ऐसी चीजों को बरदाश नहीं करेगा आपको बता दे कि जो लेटर सर्कुलेट किया जारत उसमे मुखमेंत्री सावंत तेंदुलकर और पालडोसकर जो की अपराधिक और खुक्यात गुंडे है उनका जिक्र किया गया था और बताया गया था कि क्लब और रेस्टरेंट्स के अकार को देखके मासिक राशी जो की दो लाग से तीस लाग है उतने रुपए की मांग की जा रही थी उसकी वसूली की जा रही थी